अच्यावां है अचो दोफ़ी अपना है मगाई आवे मनें चीलर का उन्होंने शूर्स स्डोप्र बनी होई थी उन्होंते जो बलाउस पैना है बहुत ही डिफरिंट तरीके का बलाउस पैना है जो वो शूर्टर बनके वोध कर रहे थी तभी आप देख सकते हो कि जो flowers एक साइट पे दिखाय दे रहा है दूसरे साइट पे green color का blouse है तो दोनों तरफ अलग-अलग color का blouse में print दी गई है तो ये बहुत ही different है अब आप देख सकते हो कि आलिया बड़ जो है अपने आपको flaunt करते हुई कैमेरा में दिखाई दे रही है वो अपने आपका ही वीडियो ले रही है और हार्ट बना रही है बहुत ही सुन्दर वो लग रही है इस लुक में आप देख सकते हो वो रनविर कपुर को कापी कर रही है मुझे ऐसा लग रहा है लेकिन कोई बात नहीं वो तो husband wife है चलता रहता है यह सब कुछ अब आप देख सकते हो कि दोनों सिस्टर का बोन जो है बहुत ही अच्छा है रानी जो है बहुत टिप टॉप बनके आई है और काजोल जो है वो बाल भी अच्छे नहीं बनाए है कलसाडी का कलर भी अच्छा नहीं है तो ऐसे सिंपल लुक में ही वो आई है और फिर बन्डी जी कहने लगे इसलिए वो दोनों बातों में लगे रहती है और फिर पुझा करने लग जाती है तो यहां पर आप देख सकते हो कि बड़ी बेहन का प्यार कितना उबर की आ रहा है आप देख सकते हो कोई बात नहीं दुर्जा माता की पुजा के लिए ही वो गई हुई है वहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि काजोल ने बहुती सुन्दर साड़ी पेनी हुई है बालों में गजरा डाला हुआ है और यहाँ पे बच्चन बहु जो है बहुती सुन्दर यहाँ सारी में आपको जयाबचन दिखने वाली है तो जब पंडाल में वो सब लोग पहुचे हुए है पूजा कर रहे हैं बगईरा कर रहे हैं लेकिन जब जयाबचन वो नीचे उतरती है स्टेज में से तो थोड़ा सा गीर जाती है यह आपको देखने को मिलने वाला है काजूल भी काफी टाइम गीरी है स्टेज पे से तो फिर आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से काजूल ने जयाबचन को संभल लिया है और यहाँ पे रानी जो है रुपाली गांगुली के साथ बहुत ही सुन्दर तरीके से फोटो के चुआ रही है दोनों का बॉंड आप देख सकते हो कि बहुत जान पहचान हो वैसे ही वो फोटो के चुआ रही है रानी मुखर जी जो है वो बहुत ही फ्रेंगली है सबी के साथ में हम देख सकते हो कि वो और वीज सब के साथ बहुत अच्छी तरीके से बाते करती है बोलती रहती है वो कभी किसी से खफा नहीं होती है उनका नीचर बहुत ही सुन्दर है सब लोगों को बहुत अच्छी तरके से वो बुनाती है इतने अच्छे नीचर की और उनका सुबाग भी बहुती सुन्दर और बहुती अच्छा है रुपली गांगु नरी ने बहुती सुन्दर पिंक कलर की साड़ी पैनी है और रानी ने भी बहुती सुन्दर रेड कलर की साड़ी पैनी है यहाँ पे आप देख सकते हो कि शिलपा सेत्टिकुंद्रा अपनी बेटी समिशा को उपर नीचे, उपर नीचे करती है और वो एकसाइस कर रही है उनकी बेटी को भी फन हो गया और उनकी भी एकसाइस हो गयी मुझे लग रहा है कि समिशा काफी बारी है जब उन्होंने अपनी बेटी को नीचे उतारा तभी वो आपको उनके एक्सप्रेशन देखो वो ठक गई है यहाँ पर काजुल वो बोल रही है तभी वो दो पती के ट्रेलर लॉंच में पहस्ची थी वो बोरे कि वो अपने आप में ही सिंगम है उनके हस्वन तो सिंगम नहीं है लेकिन वो सिंगम है यानि कि काजुल जो है वो सिंगम है तो आप देख सकते हो कि काजुल अपने घर की कि तो सिंगम है ही है प्लीज लाइक शेर सस्क्राइब